हे स्टूडेंट्स वेलकम टू में चैनल निम्रिट्सी मैट्स क्लासे तो स्टूडेंट्स आज की वीडियों हम सॉल्फ करने वाले हैं एक्ससाइज 7.7 ऑफ क्लास 12 इसमें हम इंटिग्रेशन पढ़ते हैं कुछ स्पेशल फंक्शन का कोई बाइपार्ट कोई पार्शिल फ् स्टूड़ों को लर्न करने की उसके बाद हम तीनों से रिलेटेद डिफरेंट टाइप की क्वेश्चन जो एक्जाम में पूछे जा सकते हैं वो हम डिसकस करेंगे तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखें नहीं तो को इंपॉर्टेंट क्वेशन में सो जाएगा तो च को य-2 वह डिपेंट करेंगा यहां धिवाई हो जाएगा तो क्या हो गया गए अगर आप का कौंस्टेंट क का स्क्वेश्चा माइनस वेरियबल का स्क्वेश्चा गिवन है या त् só two addition में है तो इन तीनों के लिए democrats दिफ्रेंट फॉर्मौले होते हैं तो उन फॉर्मौल इंटू में आगी this term जिसको आप integrate करना चाहरे means root of a square minus x square similarly यहाँ पर x by 2 इसमें हो जाएगा x by 2 into this term जिसको आप integration करना है means x square minus a square का root यहाँ हो जाएगा x by 2 root of x square plus a square तो जो यह term है यह तीनों फॉर्मूलों में same रहेगी तो यह learn करने में कोई problem नहीं होगी अब next step क्या होगा a square a square by 2 हम लिखते है अगले step में वो plus आएगा minus यह किस पर depend करता है आपकी question में a square कहसा है यहाँ a square positive है यहाँ a square negative है यहाँ a square positive है means इस formula में आएगा plus a square by 2 यहाँ आएगा minus a square by 2 और यहाँ आएगा आएगा आपका plus a square by 2 अब इन तीनों में last में जो time है वो बस different आने वाली है क्या जब आपका constant का square आगे होगा a square आगे होगा तब आपका आता है sin inverse x upon a plus c x upon a means जिस variable का square कर रहे हैं वो variable पूरा upon वो constant next इन दोनों में log आता है कैसे लिखते हैं log of mod of x plus x plus जिस term का आप integration कर रहे है वो as it is root of x square minus a square plus c इसमें क्या आएगा आपका देखी दियांसे log of mod of x plus प्लस दोनों में आएगा अंदर वाली term जो question में पूछा गया है वो आपका as it is लिख देना है आपको x square plus a square plus c तो ये थे तीन formula है अब इन formula होगे बेस द्रम different type की questions discuss करेंगे first question है हमारा आपकी textbook exercise 7.7 का ही है question under root of 1 minus 4x square आप इसको क्या लिख सकते हैं बहुत easy question है a square minus x square वाली term या x square minus a square वाली term में लिखना है तो 1 को मैं 1 का square लिख सकती हूँ minus 4x square को क्या लिख सकती हूँ 2x का whole square अब आप cross check करोई कौन सा हुआ a square minus x square वाला हुआ first वाला तो क्या बतायता है देखो formula नहीं देखेंगे अब इस उमने याद करने का तरीका बतायता है उसी से करेंगे x upon 2x means ये variable पूरा तो पूरा variable is 2x 2x upon 2 into under root of a square minus x square means जो आपको करना था as it is वही लिख दो तो अब ये ही न लिख दो 1 minus 4x square डारक्ली ये लिख देते हैं plus a square by 2 now a square is 1 तो 1 by 2 into sine inverse of x upon a x क्या है आपका x is your 2x 2x upon a a is 1 plus c तो your answer is 2 say 2 cancel x into root of 1 minus 4x square plus 1 by 2 sine inverse 2x plus c ये था question first now next question is under root of x square plus 4x plus 6 तो सबसे पहले इस question को देखे घबराना नहीं है क्या करना है completing the square method आप अच्छे से जानते ही है आपको वो method यूज़ करना है तो मैं एक बार फिर से revise करा दू completing the square method होता क्या है completing the square method में आपको करना क्या होता है सबसे पहले coefficient of x square आप चेक करते हैं 1 है या नहीं है क्या करते है coefficient of x square should be 1 तो उसको 1 आपने बनाना है अगर 1 नहीं होगा तो next step क्या होता है add करो और subtract करो किसको coefficient of x जो होता है coefficient of x upon 2 जो coefficient of x के half के square को आपने add करना है और subtract करना है फिर जो add वाले term है उसको आप formula में use करोगे for a plus b का whole square और a minus b का whole square तो यहाँ पहला step तो अपने आपी solve हो गया क्योंकि x square का coefficient 1 already है तो यह तो cancel next step मैंने क्या बता था add and subtract coefficient of x upon 2 का square तो आप यहाँ क्या लिखेंगे coefficient of x is 4 4 का half is 2 2 का square आप add करेंगे और 2 का square ही आप subtract करेंगे बाकी term as it is अब मैंने क्या बताता है जो add वाली term होती है positive वाली term होती है उसे use करके आप a plus b का या a minus b का whole square बनाएंगे वो depend करेगा इस term पे जो x वाली term होगी अगर वो positive है a plus b का whole square बनता है अगर वो negative है तो a minus b का whole square बनता अब यहाँ पे क्योंकि यह positive term है a plus b का whole square बनेगा now a is this x plus b is this 2 x plus 2 का whole square बनेगा using these 3 terms अब बच्चे यह दोनो term यह होगया minus 2 का square is 4 plus 6 तो यह होगया आपके पास under root x plus 2 का square 6 minus 4 is 2 positive 2 तो क्या मैं इस 2 को root 2 का square नहीं लिख सकती लिख सकती हूँ तो जब भी आपको कोई term मिलेगी उसको आपको square में लिखने है तो आप क्या करेंगे root of something का square अब यह formula बन गे हमारा root of x square plus a square जिसका formula होता है x upon 2 means x is this x plus 2 तो x plus 2 upon 2 into as it is यह वाल इतम अब इसको मैं पूरा लिख हूँ यह लिख हूँ है की बात है starting वाला तो यह जाएगा x square plus 4x plus 6 plus a square by 2 क्योंकि a square वाल इतम positive and now a square a square क्या था root 2 का square which is 2 upon 2 into log वाला हैगा क्योंकि मैंने बता है जब आपका constant का square आगे होता है negative होता है तो sign वाले टम आती है log of x plus root of x square plus a square मतब यह वाले टम और इसको जब हम square को open करेंगे add करेंगे तो हमें यही मिलेगा तो मैं directly लिख रही हूँ x square plus 4x plus 6 plus c अब का answer हो गया है x plus 2 upon 2 bracket ज़रूर लगाएंगे क्योंकि नहीं तो यह लगेगा 2 से multiply हो रहा है x square plus 4x plus c 2 से 2 cancel it is 1 तो 1 ना लिखें तो भी कोई ज़रूरत नहीं है तो x plus root of x square plus 4x plus 6 plus c तो question number 2 एक last type का question और discuss कर लेते हैं एक question है यह भी आपके इंसेर्ट एक्सराइस का ही है root of 1 minus 4x minus x square मैंने क्या बताया था first question x square का coefficient आपका 1 होना चाहिए plus वो positive भी होना चाहिए लेकिन यहां आपका x square का coefficient 1 तो है आप देखेंगे तो minus 1 बोल सकते हैं minus 1 है उसको 1 बनाने के लिए माइनस sign common ले लेंगे सभी मैंसे तो यह क्या बन जाएगा under root of मैंने minus sign common लिया minus sign common लेने पे क्या होगा जो minus वाली time है वो plus की बन जाएगी और जो plus वाली time है वो minus की बन जाएगी उससे कोई फरक नहीं बढ़ा मैंने minus sign common ले लिया अब इस step में x square का coefficient 1 है अगला step अपको होगा add and subtract coefficient of x सा half यानि की again 2 का square आप add कर रहे हैं और 2 का square subtract कर रहे हैं plus 4x minus 1 as it is तो यह होगे आपका ध्यान से देखेंगे x square plus 2 का square plus 4 इनको मैं use करूंगे ते बनेगा x plus 2 का whole square इस bracket के अंदर और यह क्या आएगा minus 2 का square is minus 4 minus 1 minus 5 हो जाएगा तो यह आपके पास आगया है minus जो था मैं इसको open कर दूंगे अब तो minus x plus 2 का whole square minus 5 था ना minus 3 से multiply करेंगे plus का 5 हो जाएगा तो मैं इसको और simplify करके क्या लग सकते 5 को आगे ले लूँ क्योंकि positive है तो root 5 का square minus x plus 2 का square तो भी consider मन के root of a square minus x square वाली जिसका formula था x upon 2 x क्या है यह x upon 2 into root of a square minus x square तो जो कि क्या होगा यह same तो इसको simplify करने भी आपको यह ही मिलता 1 minus 4x minus x square आप एक step में करके दिखा देंगे root of यह वाला लिख देंगे a square minus x square अगले step में यह लिख देना डारेक्ली अभी मैं डारेक्ली लिख रहे हूं time safe करने के लिए आप पहले यह step लिखेंगे formula के according and then आप यह वाली value पुट करेंगे plus a square by 2 now a square is root 5 which is 5 5 upon 2 into क्या होगा sine inverse x upon a x is this x plus 2 x upon a a is root 5 plus c तो यह हो गया है आपका last question of this time बस ध्यान गे रखनी है बात आपको के जैसे मैंने directly लिख यह नहीं लिखेंगे formula के according जो नहीं formula पढ़ाता पहले आप ऐसे value पुट करेंगे like a square minus 6 square then finally आप वो जो question में value दी उसे आप पुट कर देंगे तो आज की वीडियो में इतना ही इसी के साथ 7.7 over मिलते हैं next 6.7 7.9 में 7.8 हम नहीं करेंगे अभी क्योंकि वो slabis से out हो चुका है 7.9 discuss करते हैं which is definite integral तो मिलते हैं next वीडियो में तब तब की वोच्चिंग बाइ